नमस्कार दोस्तों, स्टॉक ट्रेडिंग 360 में मैं एक बार फिर से आपका दिल से स्वागत करता हूँ। एक नए स्टॉक के साथ जिसका नाम है Lloyd Steels इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड, जो कि अभी तेरह रुपये पर ट्रेड करता हुआ करता हुआ दिख रहा है। एंड मार्केट कैप जिसका 1350 करोड़, करंट प्राइस करंट प्राइस तेरह रुपये, बावन वीक हाई उनतीस रुपये और लो दो रुपये अड़तालीस पैसे। स्टॉक का पी जो है अभी 69 पर आपको दिखेगा। बुक वैल्यू अभी स्टॉक की एक रुपये इक्कीस पैसे है। सो गाइज, ये स्टॉक मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ for a short term and for long term as well. And अभी आप देखेंगे कि स्टॉक का जो स्टॉक जो है अभी एक uh, इसने गुड प्रॉफिट अभी अपना रिपोर्ट दर्ज किया है। और अभी आप देखेंगे कि Q1 के जो रिपोर्ट Q1 के जो रिजल्ट है इसका, उसमें बहुत अच्छा शानदार इसने प्रदर्शन किया है। तो अगर मैं कंपेयर करता हूँ मार्च के क्वार्टर से, जहाँ 18 करोड़ का सेल्स और रेवेन्यू जो कंपनी ने पोस्ट किया था, और इस क्वार्टर में इसने इक्यावन करोड़ का प्रॉफिट और रेवेन्यू इसने जो है वो अपना दर्ज किया है। तो इक्यावन करोड़ का जो है वो सेल्स और रेवेन्यू इन्होंने अभी अपना रिपोर्ट किया है। इसके अलावा जो मैं बात करता हूँ इसके नेट प्रॉफिट की, जो एक करोड़ पिछले क्वार्टर में था, और अभी पिछले कई सारे क्वार्टर्स में अभी आप देखोगे जो पिछले साल के भी जो क्वार्टर हैं या इवन एक दो साल से जो इनके क्वार्टर थे, उनमें भी इतना अच्छा परफॉर्म नहीं किया जितना कि इस क्वार्टर में इसने आ, बहुत शानदार प्रदर्शन किया है। और 10 करोड़ का इनको प्रॉफिट हुआ है। अगर मैं कंपेयर करता हूँ पिछले क्वार्टर से, तो एक करोड़ पिछ, एक करोड़ का जो प्रॉफिट था, नेट प्रॉफिट था, वो पिछले क्वार्टर में था, और जो 10 करोड़ का प्रॉफिट है वो इस क्वार्टर में, आ, अकेला इस क्वार्टर में इसको प्रॉफिट हुआ है। ईपीएस की बात करता हूँ तो जो पिछले क्वार्टर में 0.01 था वो अभी 0.10 हो चुका है। तो काफ़ी 10 गुना ऑलमोस्ट लाइक प्रॉफिट हुआ है कंपनी को। बहुत ही अच्छा स्टॉक है short term and long term के लिए भी। एंड अगर मैं बात करता हूँ इसकी प्रमोटर्स होल्डिंग की, तो प्रमोटर्स होल्डिंग भी इसकी बहुत अच्छी आपको मिलेगी, जो 53.41 जो कि इस परसेंट जो इसकी लास्ट क्वार्टर में थी वो अब बढ़कर 57.65% हो चुकी है। अगर एफ I I की जो एफ I I की जो होल्डिंग थी पिछले क्वार्टर में वो अब नहीं के बराबर है, बट डी I I ने भी अपनी जो होल्डिंग है ऑलमोस्ट बरकरार रखी है। पब्लिक की होल्डिंग की मैं बात करूँ तो पब्लिक ने अपनी होल्डिंग कहीं ना कहीं आ, कम कर दी है। तो प्रमोटर्स ने बहुत अच्छा बहुत अच्छा किया है। प्रमोटर्स ने अपनी कंपनी से एक अच्छा एक्सपेक्टेशन रखी है अपने बिजनेस मॉडल से एंड अपनी कंपनी से, अपने आने वाले एक्सपेंशन से और आने वाले प्रोजेक्ट से। एंड तभी प्रमोटर्स ने अपनी हिस्सेदारी इस कंपनी में तिरपन परसेंट से अट्ठावन परसेंट के आसपास बढ़ाई है। तो एक बहुत अच्छा बाय कॉल है इस कंपनी के साथ। और वैसे भी अगर आप देखेंगे तो इस कंपनी पर ज़्यादा कुछ बड़ा डेट नहीं है। अगर मैं डेट्स की बात करूं तो कंपनी के ऊपर जो डेट्स है मात्र 25 करोड़ का डेट है। मैं रिज़र्व भी एक बार दोबारा चेक करना चाहूँगा कि कंपनी का अभी जो रिज़र्व है वो कितना है ऑलमोस्ट। तो आई थिंक कंपनी के पास अभी अच्छा खासा रिज़र्व भी मौजूद है, 30 करोड़ के आसपास का रिज़र्व है।
एंड डेट डेट की बात करता हूँ तो वो 25 करोड़ के आसपास है। तो company almost debt free company है, बहुत ही अच्छा आगे परफॉर्म करती हुई दिखाई देगी। एंड इसके साथ में एक बाई कॉल दे दूंगा मैं आपको। अगर मैं चार्ट की बात करता हूँ आपसे, सो, अभी जो कंपनी है वो अपने 50 डीएमए और 200 डीएमए के आसपास आपको ट्रेड करती हुई दिखाई दे रही है। तो एक बहुत अच्छा बाइंग कॉल है और आपको 18 से 20 तक ये स्टॉक आसानी से जाते हुए दिखेगा कुछ दिनों में, कुछ सेशंस में। तो बहुत ही अच्छा स्टॉक है। बाकी आप अपनी अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से भी आप कंसल्ट कर सकते हैं। बाकी मेरे एंड से ही एक बहुत ही अच्छा एक बाय कॉल है आपके लिए। आप कल मंडे में इसको बाय कर सकते हैं। अगर आपको एनएसई पर ये स्टॉक नहीं मिलता है तो आप बीएसई पर एक बार ट्राई कर सकते हैं और आपको डेफिनेटली ये स्टॉक मिल जाएगा। So thank you so much guys. अगर if you like this information please like the channel and subscribe the button. Thank you.